Hi everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed entrance exam 2024 के बारे में कि इसका एडमिट कार्ड कब आएगा, एग्ज़ाम इसका जो है 24 अप्रैल को होगा या नहीं होगा, एंड 30 दिन आपके पास समय है तो 30 दिन में क्या पढ़ें, क्या चुनाव के कारण जो है पेपर पोस्टपोन हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। UP B.Ed UP D.El.Ed teaching exam की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। देखिए, अभी हमको जो तैयारी करनी है वो 24 अप्रैल को मानकर ही करनी है। इधर आज 20 मार्च हो गई है डेट, 4 दिन फेस्टिवल का निकाल दें तो मात्र आपके पास जो है 30 दिन का जो है समय बच रहा है। तो 30 डेज में क्या पढ़ें ताकि आपका स्कोर अच्छा खासा आ सके, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। अब मैं बताऊंगा डेट इसकी एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, एंड यहाँ पे सब कुछ दिया गया है। अब देखिए, यहाँ पे इसका फॉर्म स्टार्ट हुआ है कब से, 10 तारीख से स्टार्ट हुआ है। आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाई गई है, एक महीना सीधा सीधा एक महीने से ज़्यादा समय दिया गया है। 31 मार्च तक आप जो है विदाउट लेट फीस के फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद 1 से 7 अप्रैल तक जो है लेट फीस के साथ फॉर्म भर सकते हैं। अब ये लोग 24 को एग्ज़ाम दे दिए हैं तो 7 तारीख तक ये लोग तो फॉर्म ही भरेंगे, 1 से 2 दिन करेक्शन का मौका दिया जाएगा, तो 10 तारीख तक इसी में हो जाएगा। और ये 14 दिन में क्या एग्ज़ाम करवा लेंगे? तो पॉसिबल नहीं है। पिछले 3 वर्ष का अनुभव मुझे भी है, ठीक है ना। पिछली बार 2 माह आवेदन की तिथि बढ़ाई गई थी और फिर एग्ज़ाम डेट तुरंत बढ़ गई थी, फिर तुरंत बढ़ गई थी। तो इस बार 100% इसकी जो है एग्ज़ाम की जो तिथि है वो बढ़ेगी। 2 रीज़न है, एक तो आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है, आवेदन कम आए हैं इसलिए आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है। पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था, पिछली बार भी 2 महीने बढ़ा दिया गया, तो इस बार भी आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है, तो परीक्षा की तिथि बढ़ेगी, 100% बढ़ेगी। एंड एक और कारण ये भी है, इलेक्शन में सारे टीचर्स जो भी अधिकारीगण रहेंगे सब बिजी हो जाएंगे, तो इसका एग्ज़ाम जो है जून जुलाई भी जा सकता है, ओके ना। बट तैयारी अभी आपको जो है कंटिन्यू रखना है अपनी। एडमिट कार्ड ये लोग बता रहे हैं कि हम जो है यहाँ पे देखेंगे 17 अप्रैल को दे देंगे, तो इतने जल्दी पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पे प्रेस परीक्षा के जो संभावित तिथि, जो परिणाम की तिथि बता रहे हैं, ये 30 मई बता रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप जैसे फॉर्म नहीं फिल किए हैं तो फॉर्म अपना जल्दी से जल्दी आप लोग भर दीजिए और तैयारी में लग जाइए आप लोग। जैसे अगर 24 अप्रैल को एग्ज़ाम आपका होता है तो आपको क्या पढ़ना चाहिए, देखिए मैं बता दूं, अगर आप बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको लैंग्वेज में फोकस करना चाहिए, और आपको जो है रीजनिंग में फोकस करना चाहिए, ये दो सब्जेक्ट, क्योंकि सभी तो आप फोकस नहीं कर पाएंगे सभी में, तो कोशिश करिए कि आप लैंग्वेज में और रीजनिंग में फोकस करिए। ये स्कोरिंग है, इसमें आप 40-40 भी ले आए ना, 40-40 क्वेश्चन भी अगर करेक्ट कर लिए तो 80 क्वेश्चन आपका हो रहा है सीधा सीधा। अगर कट पिट हो गया तो 150 नंबर तो यहीं आपका आ जा रहा है, ठीक है ना। अगर आप पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सब सब्जेक्ट में फोकस करिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट लगाइए। आप लोग हमारी प्रैक्टिस सेट की क्लास ज्वाइन करिए, जहाँ पे आपकी गलतियाँ हो रही हैं वहाँ पे आप अपनी जो है पकड़ बनाइए, उसको सुधारिए आप लोग गलतियों को, और मॉक टेस्ट आप लोग ज़रूर दीजिए, ठीक है ना। और जो बच्चे नए हैं तो वो अभी सिलेबस में थोड़ा सा समय दें, एक महीना काफ़ी समय होता है। अगर 24 अप्रैल को एग्ज़ाम होता है तो भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं अभी भी, हालांकि क्वालिफाइंग कोई मार्क्स नहीं है। और इस बार कंपटीशन थोड़ा सा कम रहेगा हर वर्ष की तुलना में, तो अगर आप 220 तक भी ले आते हैं तो आपको एडेड कॉलेज मिल जाएगा 400 में से, ठीक है ना। तो वैसे तो 100% चांस है इसकी जो तिथि है, परीक्षा की तिथि जो है वो बढ़ाई जाएगी और 24 अप्रैल को नहीं एग्ज़ाम होगा, ये मेरा मानना है। तो अभी आपको पढ़ाई करते रहना है, ये नहीं कि पेपर नहीं होगा तो बस बैठ जाओगे आप लोग, तो ऐसी गलती मत करना, आप तैयारी करते रहो, ठीक है। बढ़ेगी तो इकट्ठा कम से कम 2 माह आपको और एक्स्ट्रा समय दिया जाएगा, ठीक है। तो आप रीजनिंग पे और लैंग्वेज पे अपनी कमांड बना लीजिए, ये दो सब्जेक्ट अच्छे से आप लोग मजबूत कर दीजिए। बाकी कोई भी बीएड प्रवेश परीक्षा की अपडेट आएगी वो तो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। बाकी ये दो रीजन मैंने आपको बता ही दिया है, एक तो परीक्षा की तिथि क्यों बढ़ेगी, क्योंकि आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है, और एक चुनाव के कारण भी जो है आगे जा सकता है, क्योंकि सारे एग्जाम्स पोस्टपोन है। कल <clears throat> IAS का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है, ठीक है, तो ये भी एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकते हैं, 24 अप्रैल को तो नहीं होगा, ये लिख के मैं दे रहा हूँ। ओके, चलिए, thank you so much, bye bye, take care, मिलते हैं अगली वीडियो पे।